ठुल्ला भाग बाईस। राजीव और अर्जुन थुल्ला को लेकर गए तो थे ब्लड टेस्ट कराने पर थुल्ला को न जाने क्या हुआ कि वो अचानक बेहोश हो गया। तभी डॉक्टर ने राजीव से कहा, इसको एडमिट कर दीजिए। टेस्टिंग के बाद थुल्ला का हीमोग्लोबिन तीन दशमलव तीन निकला। डॉक्टर ने कहा अच्छा हुआ कि आपने इसको एडमिट करा दिया, वरना बच्चे की हालत बिगड़ जाती। हॉस्पिटल के फार्म में भी थुल्ला के पिता का नाम अर्जुन राणे लिखा गया। थुल्ला और अर्जुन का ब्लड मिल जाने के कारण अर्जुन ने ही उसको अपना खून दिया था। ब्लड चढ़ने के बाद ही थुल्ला के चेहरे पर थोड़ी चैतन्यता आ पाई थी। अर्जुन थुल्ला के सिरहाने बैठा था और थुल्ला के बालों में अपनी उंगलियां घुमा रहा था। मन ही मन कह रहा था, देखा आज तुझे अपना खून देकर तुझसे खून का रिश्ता कायम कर लिया। तू जल्दी से ठीक हो जा मेरे बच्चे, फिर तुझे मैं उन लोगों के साथ नहीं रहने दूंगा। अब कभी तुझे रिया मेम साहब की खरी खोटी नहीं सुननी पड़ेगी, हमेशा हमेशा के लिए तुझे अपने घर ले चलूंगा। ये कहते कहते अर्जुन रोने लगा। राजीव ने उसके कंधे पर हाथ रखकर कहा, परेशान न हो, ये सुबह तक ठीक हो जाएगा। इतना कहने बाद ही राजीव घर चला गया। अर्जुन रात भर जागता रहा। इधर रिया का मन विचलित था कि ये अर्जुन अभी तक नहीं आया और डिनर का टाइम भी हो गया, मुझे तो बहुत भूख लग रही है। रिया कामवाली से बोली, तू थोड़ी देर रुक के जाना, हम लोगों का डिनर बना दे। न जाने ये अर्जुन को बाप बनने का भूत सवार है। पन मेम साहब मेरे हाथ का कैसे खाएगा, वो बुढ़िया तो मेरे हाथ का पानी भी नहीं पीती थी, तो तुम लोग कैसे खाएगा। रिया बोली, चुप कर, ज्यादा प्रवचन न कर, जल्दी से बना दे, कामचोर कहीं की। कामवाली मन ही मन बड़बड़ा रही थी, तेरे से कम हूँ। कामचोर तो तेरे से बड़ा कोई नहीं, तुम काम कर सकती तो हमें क्यों रखती तू। राजीव ने चेंज किया और बिना खाए ही बिस्तर पर लेट गया। रिया जबरदस्ती भी न कर सकी क्योंकि राजीव का दिमाग बहुत अपसेट चल रहा था। रिया ने धीरे से राजीव से कहा, ठुल्ला और अर्जुन अभी तक नहीं आए। राजीव ने कहा, अर्जुन ने उसको ब्लड दिया है, ब्लड चढ़ रहा था तो अर्जुन को उसी के पास छोड़ आया हूँ। रात का तीन बजा था। राजीव के फोन की घंटी बजी तो अर्जुन ने रोते हुए कहा, साहब जल्दी आने का, इधर इसका हालत बिगड़ गया है, डॉक्टर उसको अंदर लेकर गया है। राजीव ने कहा, मैं तुरंत आता हूँ, तू परेशान न हो। सुबह जब रिया की आंख खुली तो राजीव बिस्तर पर नहीं था। उसने हर तरफ देखा पर वो नजर नहीं आया। वो किचन गई तो काम वाली से पूछा, तू आई तो दरवाज़ा साहब ने खोला था क्या? नहीं मेम साहब, मैं जब आई तो दरवाज़ा खुला पड़ा था। रिया ने गार्ड को फोन लगाया तो उसने बताया कि साहब तीन बजे ही निकल गया था। रिया समझ गई कि राजीव जरूर हॉस्पिटल ही गए होंगे। राजीव परेशान हैरान और अर्जुन जिसकी आंखों के आंसू थमने का नाम नहीं ले रहे। कहाँ है वो और क्या हो गया अचानक? मैं जब गया तब तक वो ठीक था, मेरे जाते ही ऐसा क्या हो गया? राजीव ने अर्जुन से पूछा। पता नहीं साहब, वो तो सो ही रहा था, एकदम तेज तेज सांसें लेने लगा। मैं दौड़कर डॉक्टर के पास गया, उसके बाद वो उसको अंदर ले गए और अभी तक डॉक्टर बाहर नहीं आया। अर्जुन ने सुबकते हुए राजीव को सब कुछ बता दिया। सुबह का छह बज गया। जैसे ही राजीव ने डॉक्टर को देखा तो लपक के उसकी ओर गया।
What happen doctor, क्या हुआ बच्चे को? राजीव ने पूछा। बच्चे की किडनियां फंक्शन नहीं कर रही है, अभी एक टेस्ट के बाद ही कुछ कह सकते हैं, हो सकता है डायलिसिस करना पड़े, कंडीशन सही नहीं है, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, डॉक्टर ने राजीव को बताया। अर्जुन ने कहा, मुझे बच्चे के पास बैठने दो डॉक्टर। ये कहते कहते वो फिर से रोने लगा और राजीव के पैर पकड़ लिए और बोला, साहिब हमने जो खून दिया है कहीं उसी से तो ऐसा नहीं हो गया? नहीं अर्जुन, ऐसा कुछ भी नहीं है, तुम क्यों परेशान हो रहे हो, वो ठीक हो जाएगा। तभी राजीव का फोन बजा। उधर से रिया बोली, राजीव आप कहाँ हैं और इस तरह अचानक रात को उठकर बिना कुछ कहे जाने का क्या मतलब है? कम से कम मुझे जगह देते तो मैं डोर तो लॉक कर लेती, फिलहाल आप है कहा। रिया ट्राई टू अंडरस्टैंड, इतना वक्त नहीं था कि मैं तुम्हें जगह के बता सकूं, उस बच्चे की हालत अचानक बिगड़ गई तो मुझे भागना पड़ा। राजीव ने रिया से कहा, तो इसका मतलब आप हॉस्पिटल में हैं? ये पापा भी न जाने मेरी जान को कौन सी मुसीबत पकड़ा के खुद बेफिक्र होकर दुनिया से चले गए, न जाने किस घड़ी में मैं इसको अपने साथ लेकर आई थी। रिया जस्ट शट अप, राजीव ने रिया को झुल्लाहट से कहा और फोन काट दिया। रिया अपना सा मुंह लेकर रह गई और काम वाली बाई जो अभी अभी आई थी उसके साथ प्रपंच करने लगी। अभी उससे बातें ही कर रही थी कि अचानक लैंडलाइन फोन की घंटी बजी तो रिया ने फोन उठा लिया। प्रणाम मम्मी जी, रिया ने दूसरी तरफ से बोल रही माताजी से कहा। अरे रिया, राजीव कहाँ है, जरा उससे बात तो करा, माताजी ने पलट के रिया से कहा। रिया ने सारी बात कम शब्दों में माताजी को बता दी। माताजी हैरान होते हुए बोली, तूने फिर उसके साथ मारपीट कर दी क्या? रिया को ये बात तीर की तरह चुभ गई। माताजी को बिना कोई जवाब दिए ही फोन का रिसीवर जोर से पटक के अपने कमरे में बड़बड़ाती हुई चली गई। ठुल्ला का डायलिसिस चल रहा था। अर्जुन वही पड़ी कुर्सी पर बैठकर ठुल्ला के लिए भगवान से प्रार्थना कर रहा था। उसके मन की व्यथा को राजीव बखूबी समझ रहा था। राजीव डॉक्टर के केबिन में की हालत ठीक नहीं है सर, अभी तो डायलिसिस से काम चल रहा है, लेकिन कब तक ये आप करवाते रहेंगे? डॉक्टर ने राजीव से कहा। तो आप बताएं क्या करना चाहिए, राजीव ने डॉक्टर से पूछा। जितनी जल्दी हो सके ट्रांसप्लांट करवा दीजिए। राजीव के होश उड़ गए, वो उठ खड़ा हुआ और केबिन से बाहर आ गया। असमंजस में था कि किडनी का इंतजाम कैसे करे और क्या गारंटी है कि किसी और की किडनी पूरी तरह बच्चा एक्सेप्ट कर पाए। अर्जुन खड़ा हुआ और राजीव से बोला, क्या हुआ साहिब, वो ठीक नहीं है क्या? हाँ अर्जुन, उसकी हालत बहुत खराब है, उसकी किडनी काम नहीं कर रही, डॉक्टर कहता है किडनी बदलनी पड़ेगी, पर कौन देगा इसको किडनी? अर्जुन बोला, मैं दूंगा साहिब, और कौन देगा, वो मेरा बेटा है तो दूसरा कोई क्यों देगा? वो बात नहीं है अर्जुन, किडनी मैच भी करनी चाहिए, तेरे कहने भर से कुछ नहीं हो जाता, देने को तो मैं भी दे सकता हूँ, पर मेरे कहने से तो बात नहीं बनेगी ना। डॉक्टर से राजीव ने कहा, हम लोग टेस्ट करवा सकते हैं क्या किडनी देने के लिए? जी जरूर करवा सकते हैं, इस बच्चे के घर वाला कोई टेस्ट करवा ले तो बहुत अच्छी बात है। राजीव ने डॉक्टर से कहा, पर डॉक्टर इसके माता पिता भाई बहन कोई नहीं है। अर्जुन नजदीक आया और बोला, कैसी बात करते हो साहिब, मैं हूं न उसका बाप।
डॉक्टर ने अर्जुन की तरफ अचंभित होकर देखा और मन में सोच रहा था, ये बीस साल का लड़का खुद को बच्चे का बाप बता रहा है, ये कैसे संभव हो सकता है? राजीव ने डॉक्टर को सारी सच्चाई बता दी कि वो खुद को बच्चे का पिता क्यों कह रहा है।